नमस्कार, आप देखना शुरू कर चुके हैं News24 Bite. मैं संजीव सुमन। आज हम बात करेंगे बॉलीवुड की घटनाओं को लेकर। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि बॉलीवुड में ऐसा लग रहा है कि बड़े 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 जो स्टार हैं, मिलेनियर स्टार से लेकर या फिर आप जो अपने आप को बहुत बड़े बड़े स्टार कहलाते हैं, वे लोग बॉलीवुड में अभी की स्थिति पर भी कुछ सीखने या समझने की कोशिश कर नहीं रहे हैं। एक पुरानी कहावत है, जो समय के अनुसार अपने आप को नहीं बदलता है, समय उसे ज़रूर बदलने की कोशिश करता है, और फिर भी जो समय के अनुसार अपने आप को नहीं ढालता है, वो एक समय ऐसा आता है कि वो पूरी तरह से समाप्त हो जाता है। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ बॉलीवुड की अभी लेटेस्ट एक बड़ी खबर आ रही है कि हेरा फेरी फ्रेंचाइजी की तीसरी किस्त, यानी कि तीसरी फिल्म जो बनने वाली है, तीसरा पार्ट जिसे कहा जाता है, उससे एक बड़े स्टार को ड्रॉप कर दिया गया है। जी हाँ, और वो बड़े स्टार हैं खिलाड़ी कुमार नाम से मशहूर Akshay Kumar. आपकी जानकारी के लिए बता दें कि यह बात हेरा फेरी के ही टीम से जुड़े हुए परेश रावल ने इस बारे में पहले ही संकेत दिया था कि हेरा फेरी से Akshay Kumar तीसरे, तीसरे भाग से बाहर हैं, लेकिन यह अफवाहों का बाजार था। लेकिन अब इसकी पुष्टि खुद Akshay Kumar और साथ ही साथ उनकी टीम दोनों ने ही कर दी है। Akshay Kumar से जब इस बारे में पूछा गया तो उन्होंने कहा कि कुछ बॉन्डिंग नहीं बनने के कारण और कुछ और सारे प्रॉब्लम के कारण मैं इस तीसरे पार्ट से बाहर हो गया, बाहर हो चुका हूँ और मैं इसे तीसरे पार्ट नहीं करने वाला हूँ। एक और बात आपको बता दें कि जो खबर आ रही है कि Akshay Kumar का रिप्लेस किए हुए हैं आर्यन कार्तिक ने। जी हाँ, भूल भुलैया 2 में भी जो थे वही आर्यन कार्तिक, उन्होंने रिप्लेस किया है Akshay Kumar को। एक बात और बता ले कि भूल भुलैया भी Akshay Kumar थे, लेकिन किसी कारणवश उनका जो दूसरा पार्ट तैयार हुआ उसमें भी Akshay Kumar बाहर हो गए और उनको रिप्लेस किया कार्तिक आर्यन ने। जो खबर उड़ती हुई आ रही है और हेरा फेरी के जो टीम है जिसके कर्ता धर्ता हैं साजिद नाडियाडवाला और उनकी टीम के तरफ से जो इनपुट खबर आ रही है उसमें यह बताया गया है कि Akshay Kumar और के साथ पैसों के लेन देन, यानी कि इस फिल्म को बनाने और फिल्म के लिए जितने पैसों की मांग की गई है वहीं पर आकर यह बात अटक गया और Akshay Kumar को इस फिल्म से बाहर होना पड़ा। खबर यह भी है कि पैंसठ से सत्तर के बीच में हेरा फेरी की फ्रेंचाइजी Akshay Kumar को पेमेंट करना चाह रही थी, लेकिन Akshay Kumar 120 करोड़ पर अड़े हुए थे। कहने का मतलब है कि 120 करोड़ का उनको अभी मिल रही है और वो वही गाना गा रहे थे कि मुझे 120 करोड़ रुपए चाहिए इस फिल्म के लिए। एक बात और बता दें कि बॉलीवुड में जब से कोरोना काल खत्म हुआ है, बॉलीवुड की स्थिति बहुत ही नाजुक दौर से गुजर रही है। बड़े-बड़े बैनर की फिल्में हों या बड़े-बड़े स्टार हों, उनको तो छोड़िए, बड़े-बड़े बैनर की जो, जो थे वे सभी भी घाटे में चल रहे हैं। और बड़े-बड़े जो प्रोजेक्ट पे यानी कि डायरेक्टर प्रोड्यूसर जो थे, अब वो कम लागत में फिल्में बनाने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन जो बड़े स्टार हैं वो अपनी अमाउंट कम करने के लिए तैयार नहीं है और इसी सब के चलते यह प्रॉब्लम हो रही है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि हेरा फेरी की जो तीसरी पार्ट है उसे हमारे ख्याल से 200 या 250 के करोड़ में बनाने की तैयारी चल रही थी, जो अपुष्ट खबर है और इसकी पुष्टि भी अब धीरे-धीरे हो ही जाएगी। लेकिन 120 करोड़ खुद Akshay Kumar मांग रहे थे, तो इसका बजट 4 से 500 करोड़ तक जा सकता था और उतने किसी भी बड़े प्रोड्यूसर के पास अभी उतने पैसे हैं नहीं। जैसे कि मैंने आपको अपने पिछले वीडियो में भी बताया था कि बड़े बैनर के जितने भी प्रोड्यूसर हैं या बड़े नामी गिरामी जितने भी प्रोड्यूसर हैं, उन सब की हालत खस्ता है, सभी कर्जे में डूबे हुए हैं और वो लोग चाहते हैं कि कुछ फिल्में चले कि उनके कर्जे कुछ कम हो। लेकिन आजकल जो बॉलीवुड का ट्रेंड है और बॉलीवुड का जो बायकॉट बॉलीवुड का ट्रेंड जो अभी लाइट में है, उसके बाद में बॉलीवुड की हालत और ख़राब हो चुकी है। तो यही इफेक्ट पड़ा है हेरा फेरी के पार्ट थ्री पर, जिससे Akshay Kumar को उनके अमाउंट 120 करोड़ न देने की फैसले के बाद वो इस फिल्म से हट गए हैं और उनका रिप्लेसमेंट खुद कार्तिक आर्यन ने किया है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि कार्तिक आर्यन को शायद मेरे ख्याल से 30, 35 या 40 उसके लगभग में मिलेगी और फिल्म अपने जो बजट होगा उसी के अंदर में बनाने की कोशिश की जाएगी। इस टीम के कर्ता धर्ता साजिद नाडियाडवाला पहले ही बोल चुके थे कि हम इस फिल्म को जितनी जल्दी हो तीसरा पार्ट शुरू करने वाले हैं। Akshay Kumar का दो सालों से इंतज़ार किया जा रहा था। Akshay Kumar अपने प्रोजेक्ट पे थे और Akshay Kumar की पिछले कुछ ऐसी भी फिल्में हैं, खासकर उनकी सबसे लेटेस्ट फिल्में पृथ्वीराज चौहान, वो भी नहीं चल पाई है। और अगर Akshay Kumar को इस फिल्म में कास्ट किया जाता है तो बड़ा अमाउंट यानी कि बड़ा जो इसे पैसा रिकवर होता दिखाई नहीं दे रहा था। ऐसा लग रहा था कि पिक्चर अगर सुपरहिट होती भी है तो भी कोई बड़ा अमाउंट यानी कि कोई भी बहुत बड़ा क्लब में शामिल नहीं हो सकता है, बस पचास साठ सौ करोड़ तक की प्रॉफिट होगी। लेकिन जो हेरा फेरी की फ्रेंचाइजी है उसका यही सोचना था कि इससे कुछ ज़्यादा से ज़्यादा पैसा कमाया जाए, तो वे लोग जो इसके स्टार कास्ट है उसमें कुछ कटौती करने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन Akshay Kumar इसे नहीं माने हैं। तो Akshay Kumar की फिल्में भी पिछले कुछ दिनों से चल नहीं रही थी, ये सभी इफेक्ट इस पर पड़ा है और उन्हें हेरा फेरी फ्रेंचाइजी के तीसरे पार्ट से बाहर जाना पड़ा है। तो यह थी आपको बॉलीवुड की सबसे लेटेस्ट न्यूज़ हेरा फेरी फ्रेंचाइजी के तीसरे पार्ट को लेकर। और सभी अटकलों पर अब विराम लगता हुआ दिखाई दे रहा है, क्योंकि कार्तिक आर्यन को इसमें कास्ट कर लिया गया है, बाकी सारे स्टार कास्ट वहीं रहने वाले हैं। इसमें थोड़े बहुत कोई बदलाव हो सकते हैं या ऐड हो सकते हैं, तो बाद में जैसे फिल्म शुरू हो शुरू होगी तो पता चल ही जाएगा। लेकिन इतना तय है कि अब हेरा फेरी का थर्ड पार्ट बनने की तैयारी शुरू हो चुकी है।